हेलो जय माता दी कैसे हो आप सभी? सो, आज नवरात्रि का दूसरा दिन है और नवरात्रि के दूसरे दिन की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ।
Hello my lovely YouTube family, कैसे हो आप सभी? आप सभी का वेलकम है आपके अपने चैनल पर YouTuber Sadhana Soni happy with simple life. So okay guys, यहाँ पर मैं अपनी पूजा आपके साथ शेयर कर रही हूँ। वैसे तो मैं डेली पूजा करती हूँ, बट क्या है कि वो मैं आपके साथ शेयर नहीं कर पाती हूँ। यहाँ पे मैंने क्या सोचा है ना, ये नवरात्रों के जो नौ दिन स्पेशल है माता रानी के, मैं नौ दिन आपके साथ अपनी पूजा शेयर करना चाहती हूँ। और यहाँ पे मैं आप लोगों को आरती दे रही थी, माँ भगवती से प्रार्थना कर रही हूँ कि आप सभी का स्वास्थ्य अच्छा रहे और आप सभी सेहतमंद रहें, जैसे जिसके मन में कामनाएं हैं भगवान माता रानी सभी की पूरी करे। सो ओके गाइज़, यहाँ पर पूजा फिनिश होने के बाद मैंने सोचा चलो अपना गेटअप आप लोग को शो करा दिया जाए, क्योंकि होता है ना, क्योंकि मैं आप लोग को बता दूँ मेरे साड़ी व्लॉग है ये, ठीक है, तो डिमांडेड वीडियो है ये, सभी मुझसे बोल रहे थे साड़ी व्लॉग साड़ी व्लॉग, तो इसीलिए मैं डेली अपनी साड़ी आपके साथ शो कराती हूँ कि आप देख लीजिए यहाँ पर मैंने साड़ी वियर किया हुआ है। आपका जो रिक्वेस्ट है उसे मैं पूरा कर रही हूँ, ये नौ दिन में पूरा कर दूँगी, है ना। तो और ये मुझसे रिलेटेड है तो आपको ये भी जानना ज़रूरी है, क्योंकि मैंने, मैं अपने घर में कैसे रहती हूँ, है ना, कैसे नहीं रहती हूँ, कैसे क्या है, जो भी मुझसे रिलेटेड है सब आपको जानना ज़रूरी है। तो यहाँ पे कुछ मुझे स्वेटिंग हो रही थी फेस में, तो ये ना जो आसपास के जो हेयर है ना ये, सो ये चपक रहे थे, वही मैं उनको हटा रही थी। तो ये साड़ी है जो इसमें आप देख सकते हैं, ये जयपुरी साड़ी है और सीक्वेंस लगा हुआ है किनारे पे, पूरी किनारे पे और पूरे उसमें आंचल पे पूरा सीक्वेंस है। और तीन कलर की साड़ी है जिसमें कि ऑरेंज, मैजेंटा और फिरोज़ी कलर है, ठीक है, तीन कलर है। तो अभी यहाँ पे क्या है ये देख लीजिए आप मेरा पूरा गेटअप, साड़ी मेरी कैसी लग रही, मैं कैसी लग रही हूँ ज़रूर बताना। सो यहाँ पे अभी क्या है ना, पूजा फिनिश हुई है आप लोग के सामने ही, और अभी मैंने ब्रेकफास्ट नहीं किया है, जिसके बगैर तो मेरा गुजारा ही नहीं है। तो मैं सोच रही हूँ चलो थोड़ा थोड़ा मोड़ा जो भी है ब्रेकफास्ट कर लिया जाए, और आज आपके साथ मैं अपना लंच शेयर करूँगी। और हाँ, मैं एक बात और कर लूँ कि मैं ना आपके साथ अपना लंच शेयर करूँगी, लेकिन उससे पहले एक बात और करूँ क्योंकि मुझे अभी याद आ रहा है तो मैं अब कर लूँ, वरना मैं बाद में भूल जाऊँगी। पता है क्या ना, मुझे क्या लगता था मेरे पास साड़ियाँ नहीं है, ठीक है। अब माय गॉड, मैंने जब ये साड़ियाँ अपना मतलब व्लॉग बना रही हूँ तो मैं देख रही हूँ मेरी वार्डरोब पे इतनी साड़ियाँ हैं कि मैं क्या बताऊँ। अब मुझे लग रहा है जैसे मेरे पास बहुत साड़ियाँ हैं, क्योंकि मैंने क्या है ना एक एक अलग अलग बॉक्स कर रखा है साड़ियों का। तो अब मैं उनको खोल रही हूँ तो अब मुझे पता चल रहा है मेरे तो वार्डरोब पे साड़ी के सिवा कुछ है ही नहीं। सो यहाँ पे पता है क्या है ना कि मेरे बाल बहुत ही अजीब से लग रहे थे, बहुत ज़्यादा फिजी फिजी से लग रहे थे, जो कि मुझे बिल्कुल अच्छे नहीं लग रहे थे। और आज मैंने अपने बालों में हेयर पैक लगाया था और बिल्कुल होममेड हेयर पैक है वो, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है उसका।
और मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही हूँ, वो मैं आपके साथ कभी बाद में आपको शेयर करूँगी, ठीक है। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं आप, बाल बहुत ज़्यादा फिज़ी फिज़ी लग रहे हैं, तो मैंने सोचा चलो, और मैं अपने बालों की बहुत केयर करती हूँ क्योंकि मुझे क्या है ना कि अभी मेरे बाल बहुत ज़्यादा झड़ भी रहे थे। सो आप जितनी केयर करोगे उतना ज़्यादा मतलब क्या होता है, डैमेज हो जाती है चीज़ें। तो मैं क्या सोच रही हूँ कि अभी बालों को थोड़ा सा जो ये फिज़ी फिज़ी से लग रहे हैं ना, एकदम से ऐसा लग रहा है पता नहीं कहाँ से कितने अजीब से लग रहे हैं। और मुझे जब भी अपने बालों की कंडीशन ऐसी लगती है ना, मुझे बहुत बुरा सा लगता है, बहुत ज़्यादा बुरा लगता है। तो यहाँ पर मैं अपने स्ट्रेटनर से अपने बालों को बिल्कुल काया पलट कर दूँगी। आप लोग देखिएगा ज़रूर, आफ्टर मेरा जो लुक होगा स्ट्रेटनिंग के बाद आप ज़रूर देखिएगा, इतना अच्छा लगेगा ना आप लोगों को खुद भी। और ये जो मेरा जो है, जो स्ट्रेटनर मशीन है, इसका मैंने बहुत अच्छा सा रिव्यू दिया हुआ है कि आप घर पर अपने बालों को कैसे स्ट्रेट कर सकते हो। इस पर मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है मेरे चैनल पे, आप जाकर देख सकते हो मेरी पिछली वीडियोस में। सो ये मैं इतना आपको अभी फ़िलहाल के लिए बता दूँ, जो मेरा स्ट्रेटनर है ये है फ़िलिप्स का, और इसके आगे आप लोग को बताने की ज़रूरत ही नहीं है फ़िलिप्स का क्या ब्रांड है क्या नहीं, वो तो आप सबको पता है, ठीक है। बट ये बहुत अच्छा है मेरा स्ट्रेटनर, बहुत ही अच्छा है। वैसे तो मैं मिरर के आगे करती हूँ अपने बालों को स्ट्रेट, बट यहाँ पे मैं क्या है ना आप लोगों के लिए इस तरह से कर रही थी। सो गाइस फाइनली ये देख सकते हैं आप मेरे बाल अब कैसे लग रहे हैं, तब और अब देखिए आप कितने प्यारे लग रहे हैं ना, बहुत ब्यूटीफुल लग रहे हैं, बहुत ज़्यादा। मुझे मेरे तो क्या ना <laughs> आप लोग को शायद शायद बुरा लग सकता है, लेकिन प्लीज़ बुरा मत मानिएगा। क्या है ना, मैं बार बार अपने बालों को टच कर रही हूँ। मैंने जैसे बताया आपको, थोड़े से मेरे बालों में ना आ, कुछ दिखेगा, वो क्या है ना, मैंने पैक लगाया था बालों में, सो इस वजह से जब बा, अभी बाल मेरे क्या है ना थोड़े से गीले भी थे, तो जिसकी वजह से अभी वो नहीं हट पाया है। जब बाल एकदम सूख जाएंगे तो वो हट जाएगा। और straight करने के लिए हमेशा बालों को पहले थोड़ा गीला भी होना चाहिए, इसीलिए मैंने गीले बालों में ही किया था। सो यहाँ पे क्या है ना, देख लीजिए आप, मैं बार बार अपने बालों को टच कर रही हूँ, माइंड मत करना क्योंकि ऑब्वियस है अभी नया नया किया है straight, तो बार बार हाथ वहीं जा रहे हैं और बहुत अच्छा लग रहा था बालों को टच करने में। और इयररिंग्स देख लीजिए मैंने कित कैस कौन सी पहनी है इयररिंग्स। और यहाँ पे अभी मैंने बैंगल्स के लिए क्या सोचा है ना कि मैं नौ दिन तक यही बैंगल्स पहनना चाहती हूँ, क्योंकि मुझे ये बहुत अच्छे लग रहे हैं। और मूड होगा तो चेंज भी कर लूँगी, ऐसा कुछ नहीं है कि यही पहनूँगी, मूड होगा तो चेंज भी कर लूँगी। सो यहाँ पे ये पेंडेंट है बार बार ये क्या ना पलट जाता तो उसको मैं ठीक कर रही थी। और देखिए मैं अपने बालों को बार बार टच कर रही हूँ, ये देखिए, और कितना सुंदर लग रहा है ना, कितना प्यारा लग रहा है लुक, ऐसा लग रहा है मैंने मतलब कितना मेकअप किया हुआ है, और जो कि ऐसा कुछ नहीं, मैंने कोई मेकअप नहीं किया है, सिर्फ क्या है सिंपली जो नॉर्मली डेली वाला हमारा होता है वही मेकअप है, ठीक है। और बालों को straight किया है बस। तो ये देखिए कितने ब्यूटीफुल लग रहे हैं। और मुझे आपसे और भी कुछ कहना था बट मुझे भी याद नहीं आ रहा है, चलो बाद में याद आएगा तो ज़रूर बोलूँगी। और अभी मैं चलती हूँ किचन में, लंच तैयार करती हूँ, बाकी तैयारी तो मैंने कर ली है। और चलिए आप किचन चलिए तब बताती हूँ आप लोग को।
सो गाइज़ यहाँ पे किचन में मैं आ गई हूँ। अब मैं खुले बालों के साथ कुकिंग तो नहीं कर सकती क्योंकि मुझे आ, मैं कंफर्टेबल नहीं होती हूँ, ठीक है। बालों को टाई कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ मैंने क्या क्या तैयारी कर ली है, ठीक है। चलो ओके गाइज, सो अभी किचन में मैं आ चुकी हूँ। और तो पहले भी गई थी, मतलब दोबारा से आई हूँ बालों को टाई करके। तो यहाँ पर मैं अपनी फेवरेट सब्ज़ी बनाने जा रही हूँ। पता नहीं क्यों मुझे बैंगन बहुत ज़्यादा पसंद है, हालांकि मैं बहुत कम खाती हूँ लेकिन मुझे बहुत पसंद है। चाहे बैंगन को आप झोलदार बनाओ, झोल बोलते हैं ना वो रसेदार, चाहे आप वो बनाओ, चाहे आप बैंगन को ड्राई बनाओ, चाहे आप बैंगन का भरता बनाओ, कुछ भी कैसे भी करके बैंगन बनाओ, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, ठीक है। और तैयारी में मैंने यहाँ पे क्या क्या कर लिया, राइस तैयार कर लिया है, बना लिया है, और दाल तैयार कर ली है, तड़का वगैरह सब एकदम रेडी कर लिया है। सिर्फ मुझे क्या है ना, ये जो सब्ज़ी है बैंगन की, बेबी ब्रिंजल है ये, मुझे बहुत पसंद है गाइस, बहुत ज़्यादा। तो ये मैं बनाऊंगी अपने स्टाइल में, मैं किस तरह बनाती हूँ ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ। यहाँ पर तैयार हो चुका है राइस वगैरह, ठीक है। तो चलिए मैं अपने स्टाइल से बनाऊंगी, रेसिपी शेयर नहीं करूंगी, आप सभी को पता है किस तरह से बनाई जाती है बैंगन आलू की सब्ज़ी। बस मैं तो अपनी कुकिंग कर रही हूँ और आप एंजॉय कीजिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, फटाफट से मैं कुकिंग कर रही हूँ। अभी एक्चुअली क्या है ना कि बच्चों को भी कोचिंग लेके जाना है, छोड़ने जाना है बच्चों को, तो लंच वगैरह करके जाते हैं। तो मेरे को भी थोड़ा सा मेरी एक हेडेक होती है ना कि बच्चों ने कुछ खाया नहीं, कुछ खाया नहीं। हालांकि उनका पेट भरा रहता है, इतना नहीं लंच करते, हल्का फुल्का करते, लेकिन फिर भी मेरी एक रहती है ना, माँ का दिल बोलते हैं ना, तो मैं चाहती हूँ ट्यूशन जाएँ तो वो लंच वगैरह करके जाए, इसलिए फटाफट मैं लंच रेडी कर रही हूँ। तो यहाँ पे गाइस हो गई है मेरी कुकिंग। <laughs> ये आप देख सकते हैं राइस तैयार है, वहाँ कढ़ाई में दाल तैयार है और ये सब्ज़ी आपके सामने तड़का दे दिया है। अभी मैं मिलूँगी आपसे लंच के टाइम पे, ठीक है। ओके गाइस, सो यहाँ पर ये देख सकते हैं आप हमारी डिलीशियस सब्ज़ी my favourite ready हो चुकी है। कितनी ज़्यादा टेस्टी लग रही है दिखने से। और मैं आपको बता दूं कि हम लोग ना, मैं सही बताऊं सभी की बात है ये तो, कि हम लोग तीन तरह से टेस्ट लेते हैं खाने का, ठीक है। अब आप बोलोगे तीन तरह से कैसे, तो मैं आपको वो भी बता देती हूँ। तीन तरह से इस तरह लेते हैं कि सबसे पहले तो हम देखते हैं, कोई भी खाना वगैरह होता है हम उसको देखते हैं, तो देखते ही हमको क्या टेस्ट मिल जाता है, है ना। जैसे ही देखा तो हम ऑब्वियसली हम बोलते हैं वाओ क्या ब्यूटीफुल, कितना डिलीशियस दिख रहा है। सो आधा टेस्ट तो हमने तब ले लिया। एक टेस्ट हम लेते हैं, जो दूसरा टेस्ट होता है वो हम लेते हैं अपने नोज़ से, ठीक है। क्योंकि जब भी कभी भी खाना हमारे सामने आता है तो उसकी खुशबू पहले आती है, ठीक है। पहले बार में तो हम उसको देख के टेस्ट लेते हैं, दूसरी बार में नोज़ से हम टेस्ट लेते हैं कि क्या अच्छी सी महक आ रही है खाने की, तो आधा टेस्ट तो तब लिया। तीसरा टेस्ट तो लेते हैं हम खाकर, हमको पता चलता है कि कितना टेस्टी बना है खाना, ठीक है। तो इस तरह हम तीन टेस्ट लेते हैं खाने के। तो इसीलिए खाना है ना, आ, खाने में तो टेस्ट होना ही चाहिए, प्लस उसकी प्रेजेंटेशन है वो भी बहुत ज़्यादा डिलीशियस होनी चाहिए दिखने में, ठीक है।
सो, यहाँ पर ये देसी घी के बेसन के लड्डू हैं। मैंने पतिदेव जी से दोबारा मंगवाए थे क्योंकि वो तो भगवान को चढ़ाने के लिए मंगवाया था। सो वो प्रसाद में बहुत अच्छा लगा मुझे। कोई कोई में देसी घी के नहीं होते हैं तो वो अच्छे नहीं लगते बट ये देसी घी वाले तो बहुत अच्छे लगे। दोबारा मैंने फिर से मंगवाया। तो यहाँ पर राइस है सैलड है और देसी घी का बेसन का लड्डू है। इतना ज़्यादा डिलीशियस था बस मैंने मतलब खाओ ना तो पूरा घुल गया ख़त्म लड्डू तो मुँह में डालते ही। तो ये देखिए आप आप पूरा देखिए देसी घी से पूरा ऐसे है, इतनी अच्छी खुशबू, इतना अच्छा टेस्ट कि मत पूछो गाइज़। सो यहाँ पर आप सब्ज़ी देखिए कितनी ज़्यादा डिलीशियस लग रही है ना, मुझे बिल्कुल इसी तरह से पसंद है। बैंगन को गला के बना देना मुझे बिल्कुल, जैसे नहीं कुछ लोग होते हैं मतलब पता ही नहीं चल रहा है कि बैंगन बैंगन बना था कि क्या बना था, है ना। तो सब्जी को कभी भी बहुत ज़्यादा नहीं गलाना चाहिए, दिखना भी चाहिए कि आखिर बना क्या चीज़ है, है ना, क्योंकि हम देख के भी तो आधा टेस्ट लेते ही हैं जैसे मैंने बताया। और यहाँ पे दाल है, तो यहाँ पे मैं इंजॉय करती हूँ अपना लंच और मिलती हूँ आपसे शाम के टाइम पे, इवनिंग टी के टाइम पे मिलूँगी पक्का, ठीक है। ओके गाइस, सो यहाँ पर हमारा लंच वगैरह सब कुछ हो गया था। फिर उसके बाद मैंने थोड़ा सा रेस्ट भी किया और उसके बाद अभी साढ़े पाँच बज रहे हैं शाम के। आपको पता ही है साढ़े पाँच बजे मैं शाम की चाय पीती हूँ, तो मैं आई हूँ चाय बनाने के लिए। लेकिन उससे पहले क्या है ना, जो ये कंटेनर है ना मेरा, ये क्या है, इसमें मैं टॉफ़ीज़ वगैरह रखती हूँ, ठीक है। हस्बैंड लेके आते हैं ना तो टॉफ़ीज़ वगैरह फाड़ के इसमें ही रख देती हूँ। और ये चाय का फ्राई पैन है, इसमें चाय बनाऊँगी। और ये इस कंटेनर का ढक्कन कहाँ गया, ये रहा। सो इसको मैं क्या है ना, टॉफ़ीज़ मैं इसमें रख दूँगी और इससे क्या होगा ना कि बच्चे भी आराम से निकाल सकते हैं, ठीक है। अभी इसमें रहता है नहीं है, इसमें रख, इसमें रहता है ना तो क्या होता है कि अच्छा नहीं लगता, बड़ा बुरा सा लगता है। तो मैं सोच रही हूँ चलो वैसे भी मैं इसी में ही रखती हूँ, तो इसको मैंने धो दिया था, फिर इसमें रख देती हूँ और सामने ही रख दूँगी ताकि बच्चे अपने हाथ से निकाल के आराम से एंजॉय कर सके, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरह से ये रख दिया है। और इसके बाद पता है क्या, टोस्ट है ना, मैंने टोस्ट भी ऐसे ही रखा हुआ है। क्या होता है, टोस्ट की पैकेट अगर एक बार खुल जाती है तो फिर दोबारा आप कैसे उसको कैसे पैक करोगे, है ना। या तो फिर उसमें आप उसको सील वाली होती ना क्लिप, वो लगाओ, तो मैं वो भी लगा देती हूँ कभी-कभी। लेकिन यहाँ पे क्या है ना, अगर आप किसी कंटेनर पे रख देते हो तो ज़्यादा बेस्ट रहता है, मुझे ऐसा लगता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं वही करूँगी। टोस्ट भी मैंने रखे हुए हैं एक कंटेनर में। तो यहाँ पे देखिए मैंने टॉफ़ीज़ जितनी थी सारी की सारी इसमें रख दी है। अब इसको उठा के मैं सामने रख दूँगी। तो यहाँ पे ये देखो टोस्ट है, मैंने इस तरह से रखा हुआ है, ये आप देख सकते हो, यहाँ पे कुछ इस तरह से है, है ना। तो अभी क्या है, चाय चढ़ानी है मुझे, चाय पीऊँगी क्योंकि शाम होते ही मुझे चाय पीने की बहुत ज़्यादा, मतलब ऐसा लगता है चाय पीना है, चाय पीना है, ऐसा रहता है। आप लोग को पता ही है मुझे चाय पीना कितना ज़्यादा पसंद है। अदरक वाली चाय मुझे बहुत पसंद है, चाहे गर्मी हो, सर्दी में तो अच्छी लगती है, लेकिन मुझे क्या है ना, गर्मी में भी थोड़ी बहुत अदरक वाली चाय अच्छी लगती है, ठीक है। तो टोस्ट लेने वाली हूँ मैं चाय के साथ।
तो चलो अभी चाय चढ़ा लेती हूँ, ठीक है, चाय चढ़ाती हूँ। सो आज का वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा है गाइस, सॉरी व्लॉग, आज का व्लॉग आपको पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक छाप दीजिए। लाइक छापने में बिल्कुल कंजूसी मत करिए गाइस, दिल खोल के लाइक छाप दीजिए, क्योंकि आपका जो लाइक होता है ना उसी से तो हमें खुशी मिलती है। आपका लाइक देख के बहुत ज़्यादा मोटिवेट हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है। तो प्लीज़ प्लीज़ ये रिक्वेस्ट है मेरी आपसे, लाइक छाप दीजिए। और मैं यहाँ पे चाय चढ़ा ही रही हूँ, जब तक आप लाइक छाप दीजिए, ठीक है। और आ जाइए फास्ट फास्ट मेरे साथ चाय एंजॉय करने के लिए। तो यहाँ पे ये देखिए पत्ती वगैरह डाल रहे हैं, उसके बाद अदरक वगैरह डाल लेंगे। और मुझे आपके साथ कुछ बात और कहनी थी बट मुझे अभी याद नहीं आ रही है इस टाइम पे, तो चलो अभी आगे अगर याद आ जाएगा तो बोल दूँगी, नहीं तो फिर किसी नेक्स्ट व्लॉग में बोलूँगी, क्या पता याद आ जाए। अभी फ़िलहाल बिल्कुल नहीं याद आ रहा है। सो आज के व्लॉग में बस इतना ही है गाइज़। अगर आपको पसंद आया है तो जैसे मैंने पहले बोला लाइक छाप दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि चैनल सब्सक्राइब करेंगे तभी तो आप मेरे फैमिली मेम्बर बनेंगे, तभी तो आप मुझसे जुड़ पाएंगे, है ना। तो मेरे से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना, क्योंकि वो नोटिफिकेशन की बेल होती है। नेक्स्ट टाइम मैं कभी भी वीडियो या व्लॉग पोस्ट करूँगी सो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाएगी और आप सबसे पहले मेरे व्लॉग को एंजॉय कर सकोगे। तो प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब कर लो और इस व्लॉग को ढेर सारे लाइक छाप देना और शेयर कर देना, जहाँ भी शेयर करने का मन हो, अपने भाई बहन के साथ, फैमिली में, फ्रेंड्स में, कहीं भी शेयर कर देना और प्यारे प्यारे कमेंट्स करके बताना आज का व्लॉग, आज का व्लॉग आपको कैसा लगा। मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all guys, bye.